आप सभी देके तिनसुक्या चैनल वीवर्स को ब्रह्मा कुमारिस तिनसुक्या परिवार के तरफ से ओम शांति हैं आप सभी को बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि हर बार की तरह इस बार भी ब्रह्मापुत्र पीसवली रिकृत सेंटर पर तीन दीन के लिए चैतन्य दुर्गा पुजा का कार्यक्रम आरजिन किया गया लेकिन इस बार कुछ मया था उनकी कुछ जलकिया मैं आपको दिखाना चाहती हूँ लेकिन इससे पहले मैं आपको ले चलती हूँ गेट की तरफ यह हैं चेतन्य दुर्गा पुजा ज्हांकी का गेट जिसे बहुत ही सुन्दर तरीके से लाइटिंग से सजाया गया है चलिए आगे चलते हैं यहां पर बहुत ही सुन्दर तरीके से पेड़ों पर लाइटिंग की गई है जो वाकई बहुत ही खुपसुरत लग रहा है और यह है रिट्रीट सेंटर की बिल्डिंग अभी हम आपको ले चलते हैं प्रोग्राम की तरफ सो प्रोग्राम में आए हुए थे कई सारे ओनरेबल गेस्ट तो उनको भी जो तिन सुक्या सेंटर की संचाली का है रजनी दीदी उन्होंने और लीला दीदी ने दोनों नहीं मिलकर सभी गेस्ट को फेलिसिटेट किया आसमिस गंचा पहना कर ही कि किने प्रोग्राम के लादे रॉ़ दय तो कि कि ईत्रबोक में बीद चके है वोव कित्या दीकित करो देज़ाबंटर मेहमानों की स्वागत के अभी खुलने वाला है लेकिन इससे पहले महिशा सुर्फ और ब्रह्मा कुमारी का होने वाला है पहुत ही सुन्दर कन्वर्सेशन जिसकी जलक्या आप देख रहे हैं इस कन्वर्सेशन की पूरी वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी उसकी वीडियो में अपलोड कर दिया है तो वहां पर जाके आप पूरा वीडियो देख सकते हैं सो इस तरीके से होता है जाकी का ओपनी ओपनिंग करने के बाद सभी महमानों को दीप चलाने के लिए आगे बुलाया जाता है सभी महमान दीप प्रजलन करते हैं केंडल लाइटिंग के बाद रजनी दीदी ने इस चैतन में दुर्गापुजा का आयोजन के तीछे क्या उद्देश्य है इसे समझाया कि हम दुर्गापुजा चैतन रुपने क्यों मनाते हैं तो उसक्या आपको कुछ जलब दिखा रहे हैं कि हम सभी को एक मैसेज दें इस जहांकी के प्रदर्शन के द्वारा कि यह देवियां कौन है यह बताएं सभी को कि यह देवियां हमारे ही अंदर की शक्तियां हैं हम सभी आत्माओं के अंदर वो शक्तियां हैं जो शक्तियों को अभी हम पहचान नहीं पा रहे हैं क्योंकि हम आत्मा का ध्यान नहीं दे रहे हैं, हम सभी body conscious में हैं, देही भान में हैं, तो हमारे अंदर की ही शक्तियां वो खतम हो गई हैं, और जब शक्तियां खतम हो गई हैं, तो हमारे अंदर ही काम, प्रो, लोमो, एहिंकार, इर्शा, नफरत, घ्रना, ये जो आसुरी पुरा विश्व, कभी ऐसा था, जो स्वनीम था, सत्यूग जिसको कहते हैं, लेकिन आज ये कल्यूग हो गया है, और दिखाई दे रहा है कि जैसे ये नरक जैसा हो गया है आज, तो कैसे अभी हम इसको परिवर्तन करें, तो ये ही सारी बाते तो ऐसे हमारे भारतिय में बहुत पहले से ही वर्णित हैं, लेकिन हम उनको अभी तक इतना अंदर से महसूस नहीं कर पा रहे थे, तो यहाँ पर जब हम ब्रहा कुमारी इसमें आते हैं और यहाँ पर हमें जब नॉलिच मिलती है, तब हमें ये पता चलता है, हर चीज का एक आध्यात्मिक रहस से पता चलता है, और हमें अपने ही अंदर की उन शक्तियों को जगाना है, और उसके लिए हमें परमात्मा से कनेक्शन जोड़ना है, उनके समझाने के बाद फिर कईयों ने अपने अनुभव भी शेयर किये, इसमें DRM सर है, काजल गोहाय सर है, उन्होंने भी अपने अनुभ शेयर किये, अनुभव शेयर करने के बाद सभी को इस शुर्य सवगात भी दिये गए, इस शुर्य सवगात देने के बाद उनकी उन सभी के ग्रुफ फोटो सेशन हुए, अब जब परदाबंध होने की बारी आती है तब और एक कनवर्सेशन यहां पे शुरू हो जाते हैं, जो होता है पुजारी और देवी दुर्गा के बीच, तो इस कनवर्सेशन की पूरी वीडियो मेंना अल्रेडी अपलोड कर दिया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, इस समवात के माध्यम से समझाया गया नवरात्री का अध्यात्मिक रहस्य, इसी तरह से अश् कारे नौ बजे तक ये प्रोग्राम ऐसे ही रहा। नवमी के दिन भी अश्टमी के दिन के तरह ही शुरुआ थी, सब कुछ बिलकुल वैसा ही था, लेकिन यहाँ जो गैस्ट आए वे थे, वो काफीज, इस्पेशन गैस्ट से, तो आए थे यहाँ पर OC सर और DC सर भी आए थे। झाले वे वे प्रोग्राम चाहर ही जो आए थे यहाँ परोग्राम झाल झाल तो उनकी ग्रुफ पोटोग्राफ्स में आपको दिखा रही हूँ और बाकी कल्मी के तरह यानि अश्टमी के दिन के तरह भी पुरा प्रोग्राम चला और अनवमी के दिन रात दस बजे तक प्रोग्राम समाख हो गया ओम शन्ति